किसी को ठगना ही क्यों ना पड़े, वह तो क्या है, हराम की कमाई जो है वह करना चाहते हैं TORCH BECHNEWALA से। तभी वह उत्तर में कहता है कि आपके सभी अंदाज़ा जो है वह गलत है। पाँच साल पहले जो है मैं और मेरा एक दोस्त, मैं मतलब TORCH BECHNEWALA और उसका एक दोस्त, TORCH बेचते समय कहता है कि आजकल जो है हर जगह अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ है। नमस्कार, मैं हूँ Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college, Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के सेकेंड SEM B.C.A की HINDI पाठ्यक्रम से जो गद्य प्रतिभा है उसमें से जो TORCH BECHNEWALA पाठ है उसको देखेंगे। पाठ को देखने से पहले हम जो लेखक परिचय है उसको देखेंगे। देखिए, जो TORCH BECHNEWALA जो है वह एक व्यंग्य लेख है। तो इस व्यंग्य लेख के रचयिता है हरिशंकर परसाई जी। हरिशंकर परसाई जी जो है HINDI आधुनिक साहित्य के बहुत ही प्रसिद्ध व्यंग्य साहित्यकार जो है वह माने जाते हैं। देखिए, इनकी जो जन्म है वह 22 अगस्त 1922 में होशंगाबाद में होती है। व्यंग्य को HINDI साहित्य में जो है व्यंग्य को एक विधा के रूप में स्थापित करने वालों में से हरिशंकर परसाई जी भी जो है वह एक प्रमुख साहित्यकार है। इन्होंने क्या किया है, व्यंग्य को जो है, व्यंग्य जो सिर्फ हास्य के हल्के फुल्के विनोद तक सीमित था, उसे उस दायरे से बाहर ले आकर एक तिलमिला देने वाली एक धारदार औजार के रूप में उन्होंने स्थापित किया है। तो इससे जो है यह एक ऐतिहासिक कार्य है। तो इसी कारण से इन्हें व्यंग्य साहित्य के प्रमुख साहित्यकार जो है माना जाता है। इन्होंने अपनी रचनाओं में जो जीवन की असंगतियां हैं, समाज में जितनी भी कुरीतियां हैं, कुप्रथाएं हैं, जो भ्रष्टाचार सभी होते हैं, तो उस सब के बारे में जो व्यंग्यात्मक टिप्पणियां जो है अपनी रचनाओं में यह लिखते हैं और उन सबके प्रति वह प्रश्न जो है उठाते हैं और समाज में जो है उन सबके प्रति जागरूकता लाने की जो एक कोशिश है अपनी रचनाओं के जरिए वह करते हैं, वो भी हास्य व्यंग्य के जरिए ही। तो इनकी रचनाओं में जो है एक तो यहाँ पर इनकी शैली और उसके साथ साथ उनकी भाषा शैली का भी प्राबल्य जो है उनकी रचनाओं में हम देख सकते हैं। तो आइए उनकी प्रमुख रचनाएं जो है वह देखेंगे। देखिए, चलो यात्रा करें, जैसे उनके दिन फिरे, हंसते हैं रोते हैं, सदाचार का तावीज़, पगडंडियों का जमाना, यह सभी उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं। तो प्रस्तुत जो व्यंग्य लेख या फिर प्रस्तुत पाठ जो है TORCH BECHNEWALA, उसमें उन्होंने क्या किया यहाँ पर वो कहते हैं कि व्यंग्यात्मक रूप से ही ये कहते हैं कि जो आजकल जो है हराम की जो कमाई है वह मेहनत और ईमानदारी की कमाई से भी श्रेयस्कर मानी जाती है।
व्यंग्य करते हुए वह क्या कहते हैं, पर आजकल सभी लोग जो है आसानी से पैसे कमाना चाहते हैं, कम से कम परिश्रम में ज़्यादा से ज़्यादा जो पैसा है वह कमाना चाहते हैं, चाहे उसके लिए उन्हें गलत रास्ते पर ही क्यों ना जाना पड़े, किसी को धोखा ही क्यों ना देना पड़े, किसी को ठगना ही क्यों ना पड़े, वह तो क्या है हराम की कमाई जो है वह करना चाहते हैं। वही आजकल श्रेयस्कर मानी जाती है। तो इसीलिए तो आजकल सभी लोग जो है, ज़्यादातर लोग जो है वह सत्य और ईमानदारी के राह से राह भटक कर जो बेईमानी और हराम की जो कमाई है उस राह को पकड़ने के लिए वह जा रहे हैं। क्यों आजकल समाज में इतना जो यहाँ पर अत्याचार, अन्याय, अधर्म यह सभी हो रहा है, इसी के चलते हुए सभी लोग सिर्फ यहाँ पर आराम से बैठकर पैसे जो है कमाना चाहते हैं। तो इस पाठ में एक, एक TORCH BECHNEWALA के जरिए जो है एक अच्छा सा एक संदेश वह देते हैं। क्या देते हैं यहाँ पर, जो भी ढोंगी बाबा रहते हैं, जो धर्म के नाम पर, आध्यात्म के नाम पर लोगों को ठगते हैं, उन सभी से दूर रहने के लिए एक संदेश जो है इस पाठ से हमें मिलती है। तो किस तरह वह ये जो संदेश है पाठकों तक पहुंचाते हैं, किस तरह यहाँ पर वह इस सब के बारे में व्यंग्य करते हैं, आइए अभी हम इसे पाठ में ही देखेंगे। देखिए पाठ को देखने से पहले जो पात्र है उसके बारे में जानेंगे। प्रमुख रूप से इसमें तीन ही पात्र हैं, एक तो लेखक और एक है यहाँ पर TORCH BECHNEWALA, जो पाठ का शीर्षक ही है TORCH BECHNEWALA करके, वही इस लेख के या फिर इस पाठ के प्रमुख पात्र हैं। एक लेखक को देख सकते हैं, एक TORCH BECHNEWALA को, और एक ढोंगी बाबा जो उस TORCH BECHNEWALA के मित्र है, उस TORCH BECHNEWALA के मित्र है। तो तीन ही पात्र यहाँ पर हम देख सकते हैं। देखिए लेखक इस पाठ का प्रारंभ कुछ इस तरह करते हैं कि वह पहले चौराहे पर बिजली के TORCH बेचा करता था, बीच में कुछ दिन वह नहीं दिखा, कल फिर दिखा, मगर इस बार उसने दाढ़ी बढ़ा ली थी और लंबा कुर्ता पहन रखा था। देखिए वो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, उस TORCH BECHNEWALA के बारे में वहाँ कह रहे हैं। वहाँ पहले जो है चौराहे पर, सिग्नलों पर सभी जो है वह TORCH बेचा करता था। देखिए लेखक यहाँ पर कह रहे हैं कि जो TORCH BECHNEWALA है वह पहले चौराहे पर, सिग्नलों पर सभी TORCH बेचा करता था। तो रोज जो है लेखक उसको देखते थे, मगर बहुत दिन हो गए, कुछ बीच में वह नहीं दिखा। यहाँ पर लेखक कहते कि कल मुझे वह दिखा। क्या कहते हैं अभी बाद में, वह कल मुझे दिखा। तो जैसे ही वो आगे लिखते जाते हैं, उसे देखते हैं, जैसे ही वो उसे देखते हैं तो वो उससे जाकर पूछते हैं कि कहाँ गए थे, कहाँ रहे थे भाई, और ये दाढ़ी कैसे बढ़ा ली करके वह उससे प्रश्न पूछते हैं। तभी वह कहता है कि बाहर गया था करके कहते हुए वो अपनी दाढ़ी पर हाथ जो है वह फैलाता है। देखिए उसने लंबा कुर्ता पहना था और उससे लंबी दाढ़ी भी छोड़ी थी।
बीच में कुछ दिन वह गायब था ना, तो लेखक उससे जाकर पूछते हैं कि अब तक तुम कहाँ थे, दिखाई नहीं दिए, और ये दाढ़ी क्या करके, दाढ़ी बढ़ा ली है, ये क्या करके वह प्रश्न पूछते हैं। तो वह दाढ़ी के संदर्भ में जो है कुछ भी यहाँ पर जवाब नहीं देता है, सिर्फ इतना कहता है कि यही बाहर गया था। तभी लेखक फिर से उससे पूछते हैं कि मैंने कहा आज तुम TORCH नहीं बेच रहे हो? उसने कहा वह काम बंद कर दिया, अब तो आत्मा के भीतर TORCH जल उठी है, ये सूरज छाप TORCH अब व्यर्थ मालूम होते हैं। देखिए, पहले तो वो दाढ़ी के संदर्भ में कोई भी यहाँ पर बात नहीं बोलता है, तो लेखक फिर से उससे पूछते हैं कि आज तुम TORCH नहीं बेच रहे हो करके, क्योंकि हमेशा तो वहाँ उस चौराहे पर उसी जगह पर जो है TORCH बेचा करता था, तो आज क्यों नहीं बेच रहे हो करके उत्सुकता से जो है यहाँ पर लेखक उससे प्रश्न पूछते हैं। तभी वह कहता है कि नहीं, मैंने वह काम बंद कर दिया है, क्योंकि अब तो मेरे आत्मा के भीतर जो है TORCH जल उठी है, मेरे आत्मा में TORCH जल उठा है, इसीलिए ये जो सूरज छाप TORCH है वहाँ व्यर्थ मालूम होता है, व्यर्थ लगता है करके। TORCH बेचने वाले की ये जो बात है जो कहता है उसे सुनकर यहाँ पर लेखक को जो है आश्चर्य होता है। देखिए, जैसे ही यहाँ पर TORCH बेचने वाला जो है लेखक से इस तरह बात यहाँ पर करता है, तो लेखक उससे पूछते हैं, तुम क्या संन्यासत्व ग्रहण करने वाले हो क्या, जिसके आत्मा में यहाँ पर TORCH जल उठी है, प्रकाश जल उठा है करके, किससे दीक्षा लेकर आए? ऐसे लोग जो है ऐसे हरामखोरी पर उतर आते हैं करके वहां पूछते हैं। तभी यहाँ पर TORCH बेचने वाला जो है लेखक से कहता है कि ऐसा मत कहो साहब, आत्मा तो सबकी एक है, तो इस तरह की कठोर बातें करते हुए आप मेरी आत्मा को जो चोट पहुंचा रहे हो वो आपकी आत्मा को भी चोट पहुंचती है, मतलब आत्मा तो सबकी ही एक है, तो इसीलिए इस तरह की बातें मत करो साहब करके वहां बोलने लगता है। तभी देखिए यहाँ पर लेखक फिर से उससे पूछते हैं, मैंने कहा यह सब तो ठीक है, मगर यह बताओ कि तुम एकाएक ऐसे कैसे हो गए? क्या बीवी ने तुम्हें त्याग दिया? क्या उधार मिलना बंद हो गया? क्या साहूकार ने ज्यादा तंग करना शुरू कर दिया? क्या चोरी के मामले में फंस गए हो? आखिर बाहर का TORCH भीतर आत्मा में कैसे घुस गया? देखिए यहाँ पर वहाँ कह रहे हैं लेखक जैसे ही यहाँ पर TORCH बेचने वाले की ऐसी बातें सभी सुनते हैं, उन्हें अजीब लगता है। वो कहते हैं कि ठीक है वो सभी छोड़ दो, वो आत्मा की बात करता है ना, तो इसलिए कहते हैं कि ठीक है वो सभी छोड़ दो, अभी ये बताओ कि तुम ऐसे कैसे हो गए? जो पहले मेहनत करके परिश्रम करके दिन भर धूप में बारिश में जो TORCH बेचा करता था, आज वो बोल रहा है कि TORCH नहीं बेचूंगा, आत्मा में जो TORCH है वह जल उठी है अभी। तो इस तरह से भी जो कह रहा है, जो काम ही नहीं करता अभी फिलहाल, तो वह पूछते हैं कि तुम ऐसे कैसे हो गए और ऐसे सभी बातें तुम कैसे कर रहे हो।
क्या तुम्हें बीवी ने छोड़ दिया क्या, या फिर तुम्हें उधार मिलना बंद हो गया क्या, या फिर साहूकार ज्यादा तुम्हें तंग कर रहे हैं क्या, या फिर कहीं चोरी वोरी करके फंस गए क्या करके यहाँ पर प्रश्न जो है वह पूछ रहे हैं, क्योंकि उनके दिमाग में फिलहाल अभी बहुत सारे प्रश्न जो है यहाँ पर उठ रहा है, तो इसीलिए वह उसके सामने इस तरह का जो प्रश्न है वह पूछ रहे हैं। क्योंकि अचानक से ये जो बाहर का TORCH है, क्योंकि वो तो TORCH BECHNEWALA था ना, इसीलिए वो उससे पूछते हैं कि अचानक ये जो बाहर का जो TORCH है वह अंदर कैसे जल उठा करके। देखिए जैसे ही लेखक इतने सारे प्रश्न जो है वह पूछते हैं TORCH BECHNEWALE से, तभी वह उत्तर में कहता है कि आपके सभी अंदाजा जो है वह गलत है, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए इतना प्रश्न उन्होंने पूछा ना कि बीवी ने छोड़ दिया क्या, या फिर साहूकार तंग कर रहे क्या, या फिर कहीं चोरी करके पकड़े गए क्या, तो ये सभी जो प्रश्न वो पूछते हैं तो वो कहते हैं कि यह सभी गलत है, आपका अंदाजा सभी गलत है, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। जो बात है असल में वो तो मैं गुप्त रखना चाहता था, मतलब किसी को बताना नहीं चाहता था, मगर आप इतना पूछ रहे हैं और मैं आज ही शहर से बाहर जा रहा हूँ, तो इसीलिए मैं आपको बताता हूँ जो बात है, असल बात क्या है करके वहाँ बोलना जो है शुरू कर देता है। जो TORCH है वह बेचकर कमाई करता था उसे छोड़ दिया, अभी उसके जो रूप है उसमें भी बदलाव आ गया है, तो इसका राज क्या है, ये जो बात है अभी वह लेखक को कहने लगता है। देखिए वो कहता है पाँच साल पहले की बात है, मैं अपने एक दोस्त के साथ हताश एक जगह बैठा था, हमारे सामने आसमान को छूता हुआ एक सवाल खड़ा था। देखिए वो अभी जो बात है वह कहता है कि ये पाँच साल पुरानी की बात है, पाँच साल पहले जो है मैं और मेरा एक दोस्त, मैं मतलब TORCH BECHNEWALA और उसका एक दोस्त, मतलब वो कहता है कि मैं और मेरा दोस्त जो है बैठे हुए थे एक सवाल को लेकर। वो कहता है कि हमारे सामने जो है आसमान को छूता हुआ एक प्रश्न जो है वह खड़ा था। वह क्या प्रश्न है, क्या वह सोच रहे थे? देखिए वह सवाल था पैसे कैसे पैदा करें। वह प्रश्न क्या था यहाँ पर, पैसे कैसे पैदा करें, क्योंकि तब तो दोनों बेरोजगार थे, तब वो दोनों युवक जो है वह बेरोजगार थे, तो इसीलिए दोनों दोस्त थे बैठकर एक जगह सोच में पड़ जाते हैं कि क्या करें, हम कौन से काम करें या फिर कमाई कैसे करें, पैसे कैसे हम कमाए करके, ये जो सवाल है उनके दिमाग में रहता है। इसीलिए वो कहता है कि क्या है, हम दोनों के सामने एक प्रश्न जो है खड़ा था, वो भी आसमान को छूते हुए। तो इसीलिए वह कहते हैं आगे, हम दोनों ने उस सवाल की एक एक टांग पकड़ी और उसे हटाने की कोशिश करने लगे। हमें पसीना आ गया पर सवाल हिला भी नहीं। दोस्त ने कहा, यार इस सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यहाँ उखड़ेगा नहीं, इसे टाला जाए। देखिए यहाँ पर अभी दोनों दोस्त है, बेरोजगार है, अभी वो काम कौन सा करे, पैसा कैसे पैदा करे, ये तो उन्हें अभी फिलहाल सूझ नहीं रहा था। यहाँ पर देखिए वो कहता है, मैंने और उसने दोनों ने उस प्रश्न की एक एक टांग पकड़ी और उसे वहां से हटाने की कोशिश की, मगर वह हिला भी नहीं। फिर दोस्त ने कहा कि इसकी तो पाँव जमीन के अंदर तक गड़ गए, अभी इसे हिलाना तो मुश्किल है, छोड़ो इसे टाल ही देते हैं करके। तो उस प्रश्न को टालने की वह बहुत कोशिश करते हैं, फिर भी वह प्रश्न बार-बार उनके सामने आ जाती है। वो मुंह मोड़ने पर भी, मुंह फेरने पर भी उसके सामने वही प्रश्न जो है उनके सामने आती थी। तो इसीलिए वो सोच लेते कि ठीक है, ये तो टलने वाला तो नहीं है, चलो अभी इस प्रश्न को जो है हम हल ही कर देंगे करके। तो दोनों बैठकर बातें करते हैं, फिर एक निर्णय लेते हैं कि चलो अभी पैसे कमाने के लिए तो यहाँ पर कुछ तो काम धंधा करना पड़ता है। तो जो TORCH BECHNEWALA है वो अपने दोस्त से कहता है कि ठीक है, अभी हम अपने किस्मत को आजमाने के लिए दोनों अलग-अलग दिशाओं पर जाएंगे और फिर पाँच साल बाद यही मिलेंगे। फिर पाँच साल बाद इसी तारीख को हम इसी जगह पर मिलेंगे करके जो TORCH BECHNEWALA है अपने दोस्त को कहता है। तब तो दोनों के जेब में एक रुपया नहीं था। तो इस तरह कहने पर जो दोस्त है वह TORCH BECHNEWALA से कहता है कि दोनों अलग-अलग क्यों, हम दोनों एक ही साथ जाएंगे करके। तभी TORCH BECHNEWALA उससे कहता है कि नहीं, क्या है, जहां तक हमने देखा है किस्मत आजमाने वालों को जो है वह अगर साथ में जाएंगे तो उनकी किस्मत एक दूसरे से टकराने की संभावना रहती है और वह अपने काम में जो है असफल हो जाते हैं। इसीलिए हम क्या करेंगे, अलग-अलग दिशाओं में जाएंगे, अपनी किस्मत को आजमाएंगे, फिर पाँच साल बाद यहीं पे मिलेंगे, इसी दिनांक पर, इसी डेट पर और इसी जगह पर मिलेंगे करके वह कहता है। फिर दोनों दोस्त अलग-अलग दिशा पर चले जाते हैं। फिर वह आगे कहने लगता है कि तो साहब हम अलग-अलग चल पड़े, मैंने TORCH बेचने का धंधा शुरू कर दिया। चौराहे पर यह मैदान में लोगों को इकट्ठा कर लेता और बहुत नाटकीय ढंग से कहता, आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली होती है, अपना ही हाथ नहीं सूझता, आदमी को रास्ता नहीं दिखता, वह भटक जाता है। देखिए अभी ऐसे सोचकर पाँच साल पहले की बात अभी उसने कहा था, तो इस तरह ऐसे सोचकर तो साहब हम दोनों अलग-अलग दिशा पर चल पड़े। तो मैंने इस शहर में आकर TORCH बेचने का काम जो है शुरू कर दिया। तो आपको ही पता है, तो मैं क्या करता था, यहाँ पर लोगों से कहता था TORCH बेचते हुए, आजकल हर जगह जो है अंधेरा छाया हुआ है, तो यहाँ पर अंधेरे में जो लोग हैं वह राह भटक सकते हैं या फिर अपना ही हाथ का ये भी नहीं सोचता है, आदमी को रास्ता नहीं दिखता है और वहाँ भटक जाता है करके। देखिए हरिशंकर परसाई जी ने ये इसकी जो रचना कब की थी, तब तो जो है यहाँ पर करंट से भी ज़्यादा नहीं था। देखिए ये उस समय की बात है जब रात में जो है बिजली सभी नहीं होते थे या फिर सबके घर में बिजली जो है वहाँ नहीं रहता था, तो इसीलिए जो है यहाँ पर इस तरह का जो प्रयोग है वहाँ किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर वो TORCH बेचते समय कहता है कि आजकल जो है हर जगह अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ है, तो अंधेरे में जो लोग है वह राह भटक सकता है, फिर उसके पांव कांटों के बिन जाते हैं, वह गिरता है और उसके घुटने लहूलुहान हो जाते हैं। उसके आसपास भयानक अंधेरा है, शेर और चीते चारों तरफ घूम रहे हैं, सांप जमीन पर रेंग रहे हैं, अंधेरा सबको निगल रहा है। अंधेरा घर में भी है, आदमी रात को पेशाब करने उठता है और सांप पर उसका पाँव पड़ जाता है, सांप उसे डस लेता है और वह मर जाता है। यह सभी बातें कौन कर रहा है? TORCH BECHNEWALA। TORCH BECHNEWALA जो TORCH बेचते समय किस तरह यहाँ पर लोगों को ये सभी बातें बोलकर वह अपनी TORCH जो है बेचा करता था। तो इस तरह वो सभी बातें कह रहा है। वो कहता है कि आपको तो पता ही है मैं TORCH किस तरह बेचता था, मैं बहुत ही मेहनत से धूप में हो बारिश में हो यहाँ पर चौराहे पर खड़े होकर इतने सभी बातें जो है बोलकर यहाँ पर लोगों को TORCH जो है बेचता था। अपनी कंपनी का जो सूरज छाप TORCH जो है उसे बेचने के लिए लोगों को अंधेरे का जो डर है वह दिखाता था। तो इसलिए ये सभी बात बोलता है कि आज रात में तो या फिर आजकल जो है हर जगह जो है अंधेरा छाया हुआ है, आदमी राह भटक सकता है या फिर कहीं भी जो है यहाँ पर शेर चीते सभी जो है घूमते रहते हैं, अंधेरे में वहाँ उनका शिकार भी हो सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं, बाहर ही नहीं, घर के अंदर भी जो है यहाँ पर अंधेरा रहता है। हो सकता है अगर रात में वहाँ पेशाब करने के लिए उठे तो सांप पर उसका पाँव पड़ जाए और सांप उसे डस ले और वहाँ मर जाए। अंधेरे में तो कुछ भी नहीं दिखाई देता है, यहाँ तक कि बाहर भी चलते हुए सभी कांटों पर भी आपके पाँव पड़ सकते हैं और क्या है यहाँ पर आपका पाँव जो है लहूलुहान हो सकता है, खून निकल सकता है, आपको चोट पहुंच सकती है, किसी पत्थर से टकरा सकते हैं, यहाँ तक कि सांप पर पाँव पड़ सकते हैं या फिर शेर चीते से सामना हो सकता है। यह सभी किस कारण हो सकता है? अंधेरे के कारण। इसीलिए तो इस तरह जो है यह सभी ये बातें करते हुए वह आगे कहता था लोगों को, लोग डर जाते तब मैं कहता भाइयों यह सही है कि अंधेरा है मगर प्रकाश भी है, वही प्रकाश में मैं आपको देने आया हूँ। देखिए यहाँ पर फिर वह क्या करता, इसीलिए ये सभी बातें जो है वह करता था कि अभी वो अपनी TORCH बेचे। देखिए इसीलिए जो TORCH BECHNEWALA है यह सभी बातें करता है कि वो जो TORCH है वह बिक जाए, क्योंकि पहले तो वो ये सभी बातें बोलकर लोगों को अंधेरे का जो डर है वह दिखाता था, अंधेरे में उनको नुकसान पहुंच सकता है ये एहसास जो है उन्हें दिलाता था। फिर ये बात कहता कि अभी अंधेरा है तो प्रकाश भी है, अभी क्या है आप हमारे कंपनी का ये जो सूरज छाप TORCH जो है उसे लीजिए, तो क्या हो सकता है यहाँ पर आपका नुकसान नहीं हो सकता है, या फिर आप जो है यहाँ पर बच सकते हो इन सबसे करके कहकर वह अपनी जो कंपनी का जो TORCH है बेचा करता था। फिर देखिए यहाँ पर हमारी सूरज छाप TORCH में वह प्रकाश है जो अंधकार को दूर भगा देता है। इसी वक्त सूरज छाप TORCH खरीदो और अंधेरे को दूर करो। जिन भाइयों को चाहिए ऊंचा हाथ करे, साहब मेरे TORCH बिक जाते और मैं मज़े से जिंदगी गुजारने लगता। देखिए यहाँ पर क्या होता था, जैसे ही ये सभी बातें वो बोलता था तो यहाँ पर लोग जो है क्या करते थे, उसकी जो TORCH है वह ले लेते थे, क्योंकि ये कहता था ना अभी क्या है हमारी TORCH में, हमारी सूरज छाप TORCH में इतनी प्रकाश है कि वह अंधेरे को जो है भगा देता है, दूर कर देता है, तब उस रोशनी में आप सुरक्षित रह सकते हो, तो आप हमारी TORCH खरीदिए करके वहाँ कहता था। तो लोग जो है डर कर जो है, अगर जान तक बात आएगी तो सभी लोग डर जाएंगे, तो इसीलिए लोग जो है ज़्यादातर उससे TORCH जो है खरीदते थे। देखिए कितनी होशियारी से जो है वह यहाँ पर TORCH जो है बेचा करता था और उतना ही मेहनत भी करता था, चाहे धूप हो बारिश हो, वह हर दिन चौराहे पर वह TORCH जो है बेचा करता था। आज के लिए इतना ही। इसके नेक्स्ट सेशन में हम ये देखेंगे कि अभी जो TORCH बेच रहा था इतने अच्छे खासे से यहाँ पर मेहनत करके होशियारी से जो अभी ये जो TORCH है वह बेचा करता था, तो वह क्यों अभी वो काम बंद कर दिया उसने। और जो दोस्त था जिससे बात हुई थी कि पाँच साल के बाद फिर वो लोग मिलेंगे, वह क्या काम करने लगा था, क्या है वह सभी हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। धन्यवाद।